दोस्तो प्राइबिट अस्पतलों में बहतर देखरेक के साथ साथ अच्छे इलाज की उमीद रहेती हैं लेकिन बहाँ पर इलाज कराने का मतलब है बहुत सरा पैसा आर्थिक रूप से सक्षम बिक्ती फिर भी अपना इलाज बहा से करा लेगा लेकिन गरीबों का क्या उन्ह पर केबल भारत के ही नहीं बलके कई और देशों से भी लोग अपने बच्चों की इलाज के लिए यहां पर आते हैं इस अस्पताल का नाम है स्री सत्तसाई संजीबनी अस्पताल स्री सत्तसाई संजीबनी अस्पताल देश का एक मात्र ऐसा अस्पताल है जो बच्चों के द स्थापना सन 2012 में की गई थी पहले यहां पर सभी उम्रों के मरीजों का इलाज होता था लेकिन 2014 से इस अस्पताल को चाइल्ड हार्ट केर सेंटर के रूप में बदल दिया गया और तब से लेके आज तक पूरे देश और दुनिया भर के बच्चों का दिल का इलाज होता है राइपूर में एस्थित स्री 37 संजबनी अस्पताल में कोई कैस काउंटर नहीं है मतलब प्राइमारी टेस्ट, ओपरेशन, ट्रेटमेंट, रहना, खाना सभी मुप्त में दी जाती है इस अस्पताल में 12 वर्ष से काम आयूबले बच्चों के साथ में दो वैक्टी और 12 वर्ष से लेके 18 वर्ष तक के आयूबले बच्चों के साथ में एक वैक्टी की रहना और खाना मुप्त में मुहाया कराई जाती है स्री 37 संजबनी अस्पताल में 25 तरह के दिल के ओपरेशन फ्री में की जाती है प्राइबेट अस्पतालों में ऐसे इलाज का खर्चात 3 लाग से लेके 25 लाग रुपए तक आती है लेकिन यहाँ पर ये सारे सरजारी और ट्रीटमेंट बिलकुल फ्री में दी जाती है यहाँ पर सालाना 22,000 से भी ज़्यादा सक्सेस्पुली हार्ट सरजारी और ट्रीटमेंट की जाती है राइबपूर के स्री 37 संजबनी अस्पताल में अब तक भारत के 28 राज्ये और कई सारे देसों से भी लोग अपने बच्चों के दिल का बिमारियों का इलाज कराने के लिए यहाँ पर आते रहते है इस अस्पताल की केमपस के अंदर एक सांदर मंदीर है बहापर रोजाना ओपरेशन होने वाले बच्चों के लिए सारे लोग मिलकर प्रार्थना की जाती है दोस्तो आपको यह वीडियो और यह इंफर्मिशन कैसा लगा क्रिप यह कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए और आपको आपना कोई बात रखना हो वो भी कमेंट सेक्षन में जरूर रखा करे तो मिलते हैं दोस्तो और एक वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत